नमस्कार, आप देख रहे हैं SITYOG NEWS और मैं हूं आपके साथ चितरंजन कुमार। अभी मैं मौजूद हूं गोह के देवकुंड में और देवकुंड के मठ में मौजूद हैं। यहाँ हमारे साथ बात करने के लिए मठाधीश्वर जो हैं वो कन्हैया पुरी जी हैं। आज हम इनसे मठ के बारे में जानकारी लेंगे और देवकुंड का इतिहास क्या रहा है, धार्मिक इतिहास क्या रहा है, पौराणिक इतिहास देवकुंड की क्या रही है, इस पर हम विस्तृत रूप से बाबा से हम बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि यह, यह जो भूमि है वह कैसी भूमि है और किसकी भूमि रही है। बाबा नमस्कार।
नमस्कार।
अभी हम मौजूद हैं आपके मठ में। यहाँ की इतिहास पौराणिक और धार्मिक क्या है?
ये महर्षि च्यवन ऋषि का आश्रम है और बोला जाता है कि महर्षि च्यवन का आखिरी समय यहीं पर व्यतीत हुआ था। और उनको जब शरीर में दीमक लग गए थे या नेत्र का अथु हुआ था, उनने सुकन्या के द्वारा जब उनका नेत्र में तिनका डाल दिया गया था तो अश्विनी वैद्यों के द्वारा आके यहाँ पर उनका उपचार किया गया था। देवकुंड के भूमि पर पहला बार शल्य चिकित्सा भी यहीं पर हुआ है, जो कि महर्षि च्यवन का हुआ था। उसके बाद यहीं पर च्यवनप्राश का भी निर्माण हुआ था। आज भी यहाँ के जंगल में जड़ी बूटी जो है च्यवनप्राश में मिलाने वाले बहुत सारी जड़ी बूटियाँ आज भी जो है कि ऐसे ही मिल जाती हैं। लेकिन यह जगह उपेक्षा का शिकार रहा शुरू से। ये इस क्षेत्र में इधर नब्बे के दशक में नक्सली आंदोलन जब हुआ तो उसे बहुत ग्रसित जगह रहा। यहाँ लगातार महंतों की हत्या होते रही और कुछ मठ की ज़मीनें भी बहुत सारी थी जो ज़मीनों को लोगों के द्वारा जो है कब्जा कर लिया गया। लेकिन आज जो भी मठ के पास में है उसी से इस मठ का मंदिर का सर्वांगीण विकास किया जा रहा है। यहाँ भगवान शिव का एक मंदिर है जो नीलम का शिवलिंग है और उसको भगवान राम के द्वारा यहाँ पे स्थापित किया गया था। कहा जाता है कि नीलम का अभिषेक पूजन करने से जो भी बुरे ग्रह होते हैं जैसे शनि, राहु और केतु ग्रह से जो है कि मुक्ति प्रदान मिलती है।
एक चीज़ आपने बताया, महंतों की हत्या कर दी गई थी नब्बे के दशक में। आ, ये आप बता रहे हैं, इसको स्पष्ट थोड़ा सा करिए।
यहाँ पे उन्नीस सौ नब्बे में एक महंत केदारपुरी जी की हत्या कर दी गई, भूमि को लेकर, जमीन कब्जा कर, करने को लेकर। आज भी आप देखिएगा यहाँ से लेकर मंदिर से लेकर मठ के बीच में जितने भी मकान बने हुए हैं ये अवैध रूप से भूमाफियाओं के द्वारा कब्जा किया हुआ भूमि है। और अभी कुछ ही दिन पहले दो हज़ार दस में भी एक महंत की हत्या की गई, जो महंत जो है कि फिर से इस मठ की भूमि को अर्जित कर रहे थे। महज पाँच साल यहाँ पर है, पाँच साल के अंदर उनको भी भर दिया गया। तो यहाँ पर भूमाफियाओं का जो है कि अथु है, वर्चस्व है, उसी भूमि भूमि को ही लेकर महंतों की हत्या की।
ऐसे भूमाफियाओं पर जो है सरकार या प्रशासन दबिश देती है या नहीं देती है?
नहीं, लोगों के द्वारा कोई दबिश नहीं आ जाता है। यहाँ तक कि जब इन लोगों के पास कंप्लेन, आज धार्मिक न्यास बोर्ड है, मठ की भूमि में मकान बन रही थी, हमने धार्मिक न्यास बोर्ड में एक बार नहीं बीस बार गया, उसका लेटर है उनके द्वारा डीएम को औरंगाबाद एसडीओ दाऊदनगर को लेटर पत्राचार किया गया कि वहाँ भूमि पर अतिक्रमण हो रहा है, उसको रोका जाए, लेकिन इन लोगों के द्वारा कोई भी कदम नहीं उठाया गया। यहाँ तक कि उन सब मजिस्ट्रेट के यहाँ से इस मठ की भूमि पर रैयती भूमि मानते हुए डिग्री दिया गया है। उस भूमि उस भूमि नहीं, मठ को मिला है, लेकिन उस भूमि पर भी लोगों का अतिक्रमण, अवैध अतिक्रमण है। और बार बार हम लोगों के द्वारा भूमि का यहाँ सीमांकन लोग करते हैं। मठ की भूमि का आज तक इन लोगों ने सीमांकन भी नहीं किया। जितना भूमि है अपने से जितना बन रहा है उतना हम लोग अपने
कि जो बाउंड्री वाल है, बाउंड्री वो कितना में है अभी मठ?
मठ का बाउंड्री ये लगभग हमको लगता है कि मठ निर्माण और बाउंड्री लेके तीन अढ़ाई तीन एकड़ ज़मीन
अभी हम लोग जिस स्थान पर खड़े हैं, अभी हम जिस स्थान पर खड़े हैं वह कौन सा स्थान?
ये इसको महर्षि च्यवन ऋषि का आश्रम कहा जाता है, इसी में देवकुंड मठ का है।
चलते हैं और जानने का प्रयास करते हैं। हम वीडियो जर्नलिस्ट से प्रयास करेंगे कि वो आए अंदर और बाबा बताएंगे हमें
का एक अग्निकुंड है जो कि आज से नहीं हज़ार लगभग छः सौ सात सौ वर्ष पहले इस मठ के संस्थापक बाबा बालपुरी जी थे। उनके द्वारा यह धुना जलाया गया जो आज तक ये जीवित है। इस हाँ इसे उसमें इसमें कभी माचिस नहीं जलाई जाती है। ऊपर से आप डाल दीजिएगा कोई भी हवन सामग्री वो अपने आप डाल देगा।
से है ये
पाँच छः सौ वर्ष हो गया लगभग।
बगल में मूर्ति है वो, इसके बारे में हम चाहेंगे आप,
महर्षि च्यवन जी हैं, यही है महर्षि च्यवन ऋषि जी जिनका ये आश्रम का।
आपके द्वारा सर कि, बाबा क्या योगदान यहाँ के लोगों को दी जा रही है या फिर मठ के द्वारा?
मठ से हम तो अपने रीजन में कुछ भूमि का दान किया है सरकार को, जिसमें आईटीआई कॉलेज बना, हॉस्पिटल बनाने के लिए भूमि दिए, हॉस्पिटल भी बन गई है, थाना बनाने के लिए भी दिए, थाना भी बन गया है। यहाँ तक कि केंद्रीय विद्यालय के लिए भी दस एकड़ भूमि दिए, जो कि सरकार के उदासीनता के कारण वो आधार में टिका हुआ है। और यहाँ पे मठ का नवीनकरण हो या मंदिर का जो भी डेवलपमेंट हो वो मठ के द्वारा।
एक केंद्रीय विद्यालय बोल रहे हैं कि अगर केंद्रीय विद्यालय यहाँ बन जाता है उसके लिए आपने ज़मीन लिख भी दिया है, लेकिन अब तक नहीं बना है, उस पर कोई आपके तरफ से पहल की जा रही है?
मैं हमने कई बार जो क्षेत्रीय सांसद विधायक है लोगों से हमने बोलते रहा, लेकिन कोई चीज़ नहीं होता है। लोगों का कहना है कि सरकारी टेक्निकल के कारण आज के डेट में लोग वर्क करना कम चाहते हैं और क्रेडिट लेने के लिए लोगों को डर है कि कहीं वो चीज़ बन जाए तो उसको क्रेडिट, फलाने को क्रेडिट नहीं मिल जाए, उसको क्रेडिट नहीं मिल जाए, इसके चलते उसको अधर में डाला गया। जो कि अगर शिक्षा के दृष्टि से देखा जाए तो ये पिछड़ी का इलाका है और कहा जाता है कि जब तक समाज शिक्षित नहीं होगा तब तक उनका विकास नहीं हो सकता।
शिक्षा को लेकर के क्या आपका पहल है?
शिक्षा को लेकर हम हमसे जो भी होता है वो तो हम कर रहे हैं। या बहुत सारे कोचिंग संस्थानों का भी हमारे अपने रीजन में, मेरे रीजन में जो है कि युवाओं के द्वारा जो है बहुत सारे कोचिंग संस्थान में चलाई जाती है। शिक्षा के लेके अब आईटीआई, केंद्रीय विद्यालय सबके लिए जगह तो, अब तो हम तो जगह ही दे सकते हैं, जितना में आए उतना में तो व्यवस्था करना है। अब ये तो नहीं है कि नहीं इस आश्रम के पास दस बीस करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है जिससे हम स्वयं से निर्माण कर सके या कुछ चला सके।
औरंगाबाद में मेडिकल कॉलेज बनाने की जब बात आई थी तो उसमें उस समय भी देवकुंड का नाम आगे आया था।
उस समय भी हम भूमि देने को बात किया था कि हम भूमि देते हैं इस जगह पर, अगर यहाँ पर बनता है तो ये अरवल जिला और औरंगाबाद जिला दोनों जिला के बॉर्डर पर क्षेत्र है। और शुद्ध रूप से आप उठाइएगा तो अरवल और औरंगाबाद के सबसे पिछड़ी इलाका है, और पिछड़ी इलाका का विकास शिक्षा से ही हो सकता है, बाकी किसी चीज़ से नहीं।
एक चीज़ और कहा जाता है कि यहाँ आने के लिए जो रोड है वह नहीं है। अभी कुछ लोगों से हम बात कर रहे थे तो जानने का
यहाँ बनतारा से लेकर पीरू तक एक मुस्लिम गांव से दूसरे मुस्लिम गांव को जोड़ने के लिए एक ही रोड को पाँच साल में पाँच बार बनाई जाती है, लेकिन हसपुरा से देवकुंड का जो मेन रोड है उसको जोड़ने के लिए आज तक किन्हीं के द्वारा कोई पहल नहीं किया गया। अभी आप जाइएगा तो मोटरसाइकिल से भी जाने में आपको यहाँ से हसपुरा जाने में कम से कम पैंतालीस मिनट से एक घंटे का समय लगेगा।
पूर्व में कई नेताओं ने, चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं। पूर्व में कई नेताओं ने यहाँ कई तरह की घोषणाएं की कि यहाँ रेलवे लाइन आएगी और जो देव
जब भी इलेक्शन का समय होता है तो यहाँ नेताजी लोगों की भीड़ लगती है, लेकिन उसके बाद यहाँ से जाने के बाद उसके बाद किन्हीं लोगों के द्वारा माने उपेक्षा का, शुद्ध रूप से उपेक्षा का शिकार है देव। जैसे कि आज आप देव को देख रहे हैं, देव के क्षेत्र के लोगों ने देव के ऊपर ध्यान रखा, आज वो डेवलप हो गया। कहा जाता है कि भगवान सूर्य के स्थान औरंगाबाद जिला में तीन धार्मिक स्थल है, जिसमें शिव, शक्ति और सूर्य का स्थान है, देव, देवकुंड और उमगा। तो उमगा और देवकुंड का तो आज के डेट में विकास हो रहा है, लेकिन उमगा और देव का विकास हो रहा है, परंतु देवकुंड की तरफ आज तक किसी का कोई नज़र नहीं है।
सरकारी उदासीनता।
हाँ, एक उदासीनता का शिकार है। इसका जो भी विकास हो रहा है मंदिर के ही, मठ के माध्यम से और मंदिर के
तो ये थे कन्हैया पुरी जी महाराज जी जो यहाँ के मठाधीश्वर हैं। हम आगे चलते हैं और यहाँ की जो और भी व्यवस्था है, यहाँ पशु भी हैं, बाबा के साथ चलेंगे और वह भी देखेंगे कि वहाँ का क्या हाल है, बाबा के द्वारा क्या प्रयास किया जाता है। तो चलते हैं और आगे कुछ और देखते हैं। बाबा ये क्या है?
माध्यम। यहाँ के हाँ, लगभग आज के तीन सौ चार सौ वर्ष पहले के जो भी संत लोग थे उन लोगों की समाधि का मनाया हुआ नहीं है।
चौबीसों घंटे यहाँ बूंद बूंद पानी।
ये नहीं, ये गर्मी के सीजन में ये रहेगा, आपको जेठ पूर्णिमा तक रहेगा। अच्छा। इसके बाद उसके बाद हट जाती है हमेशा पूर्णिमा से जेठ।
आगे चलते हैं। वो आप गौ सेवा भी आप करते हैं और इसकी चर्चा हर जगह होती है। आ, कितने गाय हैं?
मठ के अंदर में, आश्रम के अंदर में तो यही है, दस बारह टोटल मवेशी हैं, बारह चौदह होंगे। लेकिन और एक गौशाला चलाने के लिए हमने जगह दिया है उधर बगीचा में, एनजीओ को दिए थे, लेकिन वो एनजीओ के द्वारा बहुत उस जगह की दुर्दशा कर दी गई है।
अच्छा से देख रेख लोग नहीं करता है, जिसे हटा के और पुनः अपना आश्रम के माध्यम से जो गौशाला चलाने की बात हो रही है।
एक पुलिस प्रशासन गाय पकड़ती है, उसे भी देवकुंड में लाया जाता है, वहाँ
पुलिस प्रशासन पकड़ के लाती है, उसको देवकुंड लाया जाता है। देवकुंड गौशाला में कुछ दिन रख के और चकौलिया गौशाला के नाम पर फिर उस मवेशियों को कहाँ लेके लोग जाते हैं, आज तक किसी को पता नहीं चलता।
किसी को पता नहीं चला।
क्या
ये तो बड़ा
लोग उसका हिसाब किताब देते हैं। यहाँ पे जानवर हर समय बहुत सारे मवेशी आते हैं। ये लोग कहते हैं कि हम चकौलिया गौशाला ले जा रहे हैं और एस डी ओ के यहाँ से परमिशन लेके ये लोग कहाँ लेके जाते हैं, आज तक किसी को पता नहीं चला। और हमने कई बार इन लोगों से मवेशियों के बारे में पूछताछ करने की कोशिश की तो ये लोग उल्टा मेरे ऊपर ही जो है कि केस करना और क्लेम करना शुरू कर देते हैं। इसलिए इनको हटा के हम स्वयं अपने आश्रम के द्वारा जो है गौशाला यहाँ चलाने की तैयारी कर रहे
तैयारी कर रहे हैं। देखिए, ये थे कन्हैयापुरी बाबा जिन्होंने हमें मठ के बारे में बताया और मंदिरों के बारे में बताया। इन्होंने बताया साफ तौर पर कि सरकारी उदासीनता का शिकार देवकुंड है, इसे सरकारी स्तर से कोई विकास नहीं किया जा रहा है। जो भी विकास हो रही है वह मेरे द्वारा हो रहा है, इनके द्वारा हो रहा है और नहीं तो मठ मंदिरों के द्वारा हो रहा है। इन्होंने पशु को भी दिखाया। अब बाबा एक चीज़ और, पशु जो है वो दुधारू है या नहीं है?
हैं। यहाँ पे दो तीन मवेशी हर समय दुधारू रहते हैं, क्योंकि भगवान शिव को यहाँ पर अभी दूध से ही पूजा की जाती है।
दूसरी। तो वीडियो जर्नलिस्ट अंकित और धीरज के साथ चितरंजन की रिपोर्ट से SITYOG NEWS औरंगाबाद।